Hello, good morning friends, how are you? I think all are fine. So EMRS का रिजल्ट जो है आ चुका है और लेकिन उसमें वेटिंग लिस्ट नहीं मेंशन है। तो बहुत सारे जो कि फ्रेंड्स एक दो नंबर से रह गए, उनको यही है कि मैम वेटिंग लिस्ट आएगी या नहीं आएगी। और उसके साथ साथ क्योंकि देखो आपके EMRS में ना तो स्कोर मेंशन है, ना ही कैंडिडेट्स के नाम वगैरह मेंशन है और ना ही रिवाइज्ड आंसर की आई है, ताकि कंफर्म हो सके। क्योंकि बहुत सारे बच्चे जो हैं इंग्लिश में एक क्वेश्चंस की वजह से रह गए, कोई दो क्वेश्चन की वजह से रह, रह गए, जिन्होंने कि ऑब्जेक्शन लगा रखा था। तो उनको यही डाउट है कि मैं रिवाइज्ड आंसर की में उनका आंसर चेंज हुआ है या नहीं हुआ है। ठीक है, तो उनको बार बार यही जो है बातें पूछी जा रही थी कि मैम वेटिंग लिस्ट कब आएगी, रिवाइज्ड आंसर की कब आएगी। तो देखो वेटिंग लिस्ट जहाँ तक पॉसिबल है बहुत ही आ, कम चांस है, क्यों? क्योंकि वेटिंग लिस्ट साथ साथ आ जाती है। लेकिन अगर वेटिंग लिस्ट नहीं आती है तो आपकी वैकेंसी बहुत जल्द आएंगी। क्यों? क्योंकि आ, कुछ कैंडिडेट्स ऐसे हैं जिनका सिलेक्शन टीजीटी में भी हो गया है और पीजीटी में भी हो गया है, या फिर आपकी आ, आ, जो आपके नॉन ऑफिशियल वैकेंसी थी उनमें भी हो गया है। और उसके साथ साथ जबकि नॉन टीचिंग वैकेंसी थी, सॉरी नॉन टीचिंग वैकेंसी में भी हो गया और टीचिंग वैकेंसी में भी, लेकिन एक कैंडिडेट्स एक ही जॉब को सिलेक्ट कर सकता है। तो इस वजह से कुछ ना कुछ जो है पोस्ट ज़रूर खाली रहेंगी। तो वेटिंग लिस्ट तो बड़ी मुश्किल है, लेकिन ये है कि EMRS की भर्ती आपको बहुत जल्द ही देखने को मिल सकती है। सो, और उसके बाद रही बात रिवाइज्ड आंसर की कि मैम रिवाइज्ड आंसर की आएगी या नहीं आएगी, तो देखो रिवाइज्ड आंसर की ये है कि आनी भी चाहिए और बच्चों के जो स्कोर हैं टोटल मार्क्स वो भी वो भी कंफर्म होने चाहिए कि भाई किस बच्चे के कितने मार्क्स आए हैं। ठीक है, तो रिवाइज्ड आंसर की बहुत ही वैसे क्योंकि KVS का और NVS के सेम पैटर्न पर ये EMRS school चलते हैं, जिसकी वजह से यही अनुमान है कि उनकी भी जो रिवाइज्ड आंसर की है वो नहीं आई थी, तो रिवाइज्ड आंसर की शायद नहीं आएगी। क्यों? क्योंकि जो ये ऑब्जेक्शन का सिलसिला है इसी को ख़त्म करने के लिए जो रिवाइज्ड आंसर की है वो अब जो है नहीं गिवन होती है, नहीं उसको साइट पर शो नहीं किया जाता है, लेकिन जो आपका स्कोर है वो रिवाइज्ड आंसर की के अकॉर्डिंग ही है। सो I hope आपकी जो भी क्वेरी थी वो सॉल्व हो गई होगी। अगर कोई और क्वेरी है आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो। वीडियो अच्छी लगी हो लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए एंड शेयर करना न भूलिए।